हेलो फ्रेंड्स बेलकम टू माई चैनल आज हम बनाना सीखेंगे नारियल की बर्पी नारियल की बल्पी बनाने के लिए हमें चाहिए 1500 ग्राम नारियल का मुरादा 250 ग्राम मावा 250 ग्राम बूरा बनी बूरा घर्पी बनाया है चार से चेहरी लाइची बादाम गार निसिंग के लिए हमावा दालेंगे हम सारा मावा डालेंगे यहां हमने 250 ग्राम मावा लिया को पूरा फूरा मावव मुठाहिम file के अच्छे से मेल्ट कर लेंगे स्कते से चलाते हुए भी मिल्ट करना है कि हमें खेस की फ्लैम को लो ही रखना है जब तक कि माव मिल्ट नहों já तरह से हमें चलाते हुए अच्छे से माव को विल्ट कर लेना है को जितने अच्छा वूना हुआ मावा रहे गाउत्ता ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका हमें मावा एक वह अच्छे से फूल लेना है यह देखी दोस्तों थे मावा भू बूल्ट हो गया है हमें इसी तरह से चलाते हुए थोड़ी देर और बुनना है यह देखिए दोस्तों इस तरह लगातार चलाते रहेंगे जिससे की मावा नीचे चिपकेगा नहीं हमें लोपलेंपे ही रखना है यह देखिए दोस्तों इस तरह से चलाते हुए अच्छे से बुनना है अच्छी बर्फी बनती है मावे की को ऐसे ही मपूनते जाना है जब तक कि अच्छे से मिक्स ना हो जाए लगातार ऐसे चलाते जाना है यह देखिए दोस्तों एक्दम अच्छे से मिक्स हो गया है मावा देखिए कि अच्छे से मेल्ट हो गया है हम ऐसे इसको मिलाते रहना है हमें चलाना रुकना नहीं है जिससे नीचे लग जाएगा इसका अच्छी लगातार चलाते रहना है इस तरह से चलाते हुए भूनना है इस तरह से चलाते हुए मावे को हम देमे देमे आज पर भूनेंगे इससे मावा नीचे लगेगा नहीं नीचे लगना जाएगा तो मावा चुपक जाएगा यह देखिए दोस्तों हमारा मावा लगबग भून चुका है वह एकणा ही छोड़ रहा है अब हम हरी रायचों को पोड के पाउडर बना लेंगे एसा वी तो लायची लेना पसंद करती हूँ माजार में लाची का पाउडर में मिलता है पर वो अच्छा नहीं होता है अब मैं इसको मावे में डाल दोंगी इससे उसमें बहुत अच्छी घुश बुआएगी पाउडर बना लिया मैंने अब मैं इसको मावे में डाल दूगी घर का बोना हुआ लाइची पाउडर बहुत ही अच्छा होता है बहुत कुद्बुदार होता है अब इस तरह से मामी की बर्फिव जरूर ट्राइ कीजिए तेहारों पर बना करके अपने सभी दोस्तों को किला इस तरह से बना ही बहुत ही स्वादिष्ट होती है अब इसको ऐसे चलाते हैं पूरा मिक्स कर लेंगे यह देखिए दोस्तों हमको इसको लगातार चलाते रहना नहीं तरह से चुपकने लगता है अब हमारा भावा फूरी तरह से भून करके तयार हो गया है इकड़ाही छो सब्सक्तम बूरा और ऐड़ करेंगे मने घर पे ही बनाया है अब चाहे तेसे इसका वीडिवीद्यो देख सकते ही मेरे चैनल पर अब इसको अच्छा से बिलाते हुआ ह। करेंगे जब तक की बूरत मावे्ट में हो जाता है अज हो जो जाते ही मैं इसको अ को फ्रेम पर रखेंगे अ कि दूस्तो चालाते रहना है जो सकनद मिठ एप σταथ बुरा बना डॉलेंगे तुम अच्छा इसके लिए मैं पहले मैं करना चाहूंगी कि आप इस तरह जरूर ट्राइए करें बुरा बना करके बनाएं बहुत दानेदार बहुत अच्छी मिठाई बलती है इस तरह से बनाएं ही वेर्फी जरूर खाईए अभी इसको चलाते हुए थोड़ी देर बुलेंगे थोड़ा सावर गाड़ा होने देंगे हमें इसको लोग फ्लेम पर ही रखना है यह देखी दोस्तों मारा बेटर कापी गाड़ा हो चुका है चेने भी अच्छे से मिक्स हो चगी है मामा में वैसे चलाते हुए थोड़ी देर और भून लेंगे यह देखी दोस्तों वाली चीनी मेल्ट हो चुकी है अब हमेशा घर पे इसी तरह से मिठाई बनाई है बहुत ही हेल्दी स्वीट होता है बच्चों के लिए बुड़ों के लिए सभी के लिए मुद अच्छा होता है इस सुद्ध मावे से बना हुआ है विस्क का बुरादा मने डाल दिया है अब इसको मिस्क करूँगी अब को चलाते में मिक्स करना है हमको मने गया सकी प्रेम को थोड़ा तेज कर दिया है इसको लगाता चलाते रहना है छोड़ना नहीं है नहीं तो नीची से मावा जल जाएगा यह देखिए दोस्तों हमारा वेटर इतना सूप जाना चाहिए अब हमारी बेरफी जमाने के लिए तयार हो गई है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम पहले प्लेट में घी लगा के तयार कर लेंगे प्लेट को अब हम यह देखिए दोस्तों हमारी मिठाई का विक्चर लगबख बनके तयार हो गया है हम एक बरत्र में घी डालेंगे और इसकी चारोधों तरफ अच्छे से फहला लेंगे यहम ऐसे इसलिए करते हैं जिसकी आसानी से बरफी को जा सके और बाद में निकाला जा सके बर्फी प्लेट में जिपकेगी नहीं इस पर आसे हम इसको फैला लेंगे थाली में जैसे फ्लाते जाना है अच्छे से दबाते हुए सारे के सारा सारक सारा मिक्सेश में डाल लेंगे अब इसमें यह देखिए दोस्तों हमने सारक सारा मिक्सेश में डाल दिया है अब हम इससे थाली में फैला लेंगे अच्छे से इस तरह से दबाते हुए यह देखिए दोस्तों इस तरह से हमें फलाते दवाते हुए फला लेना है इसके लिए हमने पहले से इसमें घीला गा लिया था जिस्टे की मिठाई चिपकेगी नहीं काटने में आसानी होगी इसके पीसे सासानी से निकलाएंगे इस तरह की मिठाई आप जरूर बना करके ट्राइक कीजिएगा बहुत ही टिस्टी और बहुत साधिस्ट और बहुत ही हल्दी होती है किसी भी तरह का मैंने इसमें केमिकल यूज नहीं किया है नैच्रल कलर है बिल्कुल नारियल का अब मैसे गारनिसिंग के लिए थोड़े से बिल्कुल तैयार हो गई है हमें इसे ठंडा करके ही काटना है गरम पर नहीं काटना है जब पूरी तरह से ठंडी हो जाए तभी हमें काटना है मैंने से गारनिसिंग कर लिया है अच्छी से बादाम से आप चाहें तो और भी ड्राइव फूट्स डाल सकते हैं कुछ जो भी ड्राइव फूट्स बतन दो डाल सकते हैं अब मैं इसके पीसेस काट लोगी इस तरह की से दिखें किते आसानी से इसके पीसेस कर जा रहे हैं यह दिखिए दोस्तों बहुत आसानी से कर जा रहे हैं इसके पीसेस बहुत ही आसान है इस तरह की मिठाई बनाना आप ज़रूर ट्राइक कीजिए बहुत ही टेस्टी बनती है एक बार बना करके ज़रूर ख पाईए यह देखिए दोस्तों कितने आसानी से कड़ जा रही है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टिव बच भी बनी है मैं भी आपको काट कर इसके पीस निकाल के दिखाती हूं यह देखिए दोस्तों कितनी आसानी से हमारी बर्फी निकला रही है यह देखिए दोस्तों मैं इसके पीस को काट लिया है देखिए कितनी अच्छी दिख रही है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीदिए थाइंक यू